नमस्कार प्रिय विद्यार्थी, अभी इस video में एक्सरसाइज 3.2 class 12th NCERT maths का सॉल्यूशन करेंगे। इस video को पूरा देखना। ये हमारा पार्ट टू video है। पार्ट फर्स्ट में वन से लेकर सेवन तक के क्वेश्चनों का हमने सॉल्यूशन किया। यहाँ पे आपको x तथा y ज्ञात कीजिए ये बोला गया है। Y ऑलरेडी आपको इसने ज्ञात करके दिया है, लेकिन यहाँ x एंड y में आपको रिलेशन दे दिया है, तो आप आसानी से यहाँ पे y का वैल्यू पुट करके अपना x का वैल्यू प्राप्त कर सकते हैं। कैसे? देखिए, y को उस तरफ ट्रांसफ़र करेंगे तो हम जानते हैं कि mathematics में साइड ट्रांसफ़र करने पर उसका साइन चेंज हो जाता है। ये आपका यहाँ पर पॉजिटिव है तो क्या हो जाएगा, नेगेटिव। ओके, अब इसका वैल्यू पुट कर देते हैं तो वन जीरो माइनस थ्री टू, इसका वैल्यू क्या है यहाँ पे आपका थ्री टू वन फोर, तो इज इक्वल्स टू ये आ जाता है आपका वन माइनस थ्री। अब देखिए यहाँ पे आपको घटाना आना चाहिए। घटाने में क्या होता है, आपकी जो फर्स्ट रो है इसका फर्स्ट एलिमेंट, इसका भी फर्स्ट एलिमेंट, फर्स्ट में से फर्स्ट घटेगा, इसका सेकंड, इसका सेकंड, सेकंड में से सेकंड घटेगा, तो यहाँ पे जीरो, ये माइनस टू। ठीक इसी प्रकार से second row, second row, okay, minus three minus one, two minus four, ये आपके पास आता है यहाँ से minus two minus two minus four minus two, किसके बराबर, टू एक्स के बराबर। हमें तो क्या चाहिए, एक्स चाहिए, तो यह जो दो है इसको इस तरफ भेजेंगे तो ये इसकी क्या आ जाएगा, गुणा में आ जाएगा, minus two minus two four minus two. अब क्या करें, इसको अंदर गुणा करें तो ये प्रत्येक टर्म के साथ गुणा होगा, minus one minus one minus two minus one, ये आपका आ जाता है इसका एक्स। तो देखिए दोस्तों, ये तो बहुत आसान question है। अगले question में आपको देखिए x तथा y की वैल्यू ज्ञात करनी है। कंडीशन दे रखी है यहाँ पे आपको टू गुणा matrix plus matrix is equal to matrix. तो ऐसी कंडीशन में हम क्या करते हैं दोस्तों, आयु की समानता यानी इक्वलिटी ऑफ मैट्रिसेज अपना काम में लेते हैं। तो इनको पहले ऐड कर देते हैं, फिर ये इसका इक्वल टू है तो इसका प्रत्येक एलिमेंट इसके एलिमेंट के इक्वल टू होगा, तो आसानी से हमारा सोल्व हो जाता है। तो देखिए क्या करते हैं, यह जो टू है इसको अंदर गुणा कर देते हैं, तो टू गुणा वन टू, टू गुणा थ्री सिक्स। हम जानते हैं किसी भी मैट्रिक्स को एक कांस्टेंट संख्या से मल्टीप्लाई करने पर वो उसके प्रत्येक एलिमेंट के साथ मल्टीप्लाई हो जाता है। Two multiply with zero zero, two multiply with x आपका टू एक्स, यहाँ पे प्लस है आपका y zero one two is equals to दे रखा है आपको फाइव सिक्स वन एट। अब इनको ऐड करते हैं तो यहाँ पे first row first row second row second row के साथ है जो ऐड होगा। इसका फर्स्ट एलिमेंट इसका फर्स्ट एलिमेंट यानी two plus y, second element second element six plus zero आपका six, zero plus one one, two x plus two is equals to five six one eight. अब देखिए मैट आयु की समानता से क्या होता है, यहाँ पे यह फर्स्ट एलिमेंट यह फर्स्ट एलिमेंट यानी ए आई जे बराबर बी आई जे यदि आपका मैट्रिक्स ए बराबर बी हो। ए आई जे का मतलब क्या है, ए आई जे का मतलब क्या है, आई बराबर यहाँ पर दोस्तों आप वन लो, जे बराबर आप वन लो, तो क्या आएगा ए वन बराबर बी वन वन। ओके समझ गया। आई बराबर वन लो, जे बराबर टू लो, तो वन टू और वन टू। ओके यानी वन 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 टू, उसके बाद इस, इसके इक्वल टू टू लो, इसके इक्वल टू वन लो, तो टू वन। ओके समझ आ गया। तो इस प्रकार से देखिए इक्वल टू करते हैं तो टू प्लस वाई बराबर five, two x plus two बराबर आपका एट। यहाँ लिख सकते हैं कि अवयव की समानता से। यदि ये लाइन आप नहीं लिखना चाहते हैं तो अवयव की समानता से भी एक लाइन लिख के भी आप है जो इसको हल कर सकते हैं। अब देखो हमें क्या चाहिए, y चाहिए, तो ये जो टू है इसको हम इस तरफ ट्रांसफ़र कर दें तो y बराबर फाइव माइनस टू आपका कितना हो गया थ्री। यहाँ पर इस टू को इस तरफ ट्रांसफ़र करें तो आपका एट माइनस टू कितना हो गया सिक्स, ये मल्टीप्लाई में है तो इसके डिवाइड में आ जाएगा, तो कितना आ गया थ्री। Y बराबर थ्री, एक्स बराबर थ्री आपके है जो यहाँ पे वैल्यू निकल कर आती है। अगला question नंबर दस देखिए, इसमें आपको अभी नाइन की तरह सेम एक्स वाई जेड टी की वैल्यू ज्ञात करनी है। लेकिन यहाँ पे देखिए आपके पास चार टर्म है, नाइन में केवल दो टर्म, यानी ये उससे थोड़ा बड़ा क्वेश्चन लेकिन उसी टाइप का क्वेश्चन है। क्या करते हैं, बिल्कुल सिंपल, यहाँ टू का अंदर गुणा कर दो तो आपका क्या आता है, two x two z two y two t. यानी हम जानते हैं कि किसी मैट्रिक्स को एक कांस्टेंट नंबर से मल्टीप्लाई करने पर वो उसके प्रत्येक एलिमेंट के साथ मल्टीप्लाई हो जाता है। ठीक इसी प्रकार से यहाँ पर थ्री का वन के साथ मल्टीप्लाई थ्री, थ्री का माइनस वन के साथ माइनस थ्री, थ्री का जीरो के साथ जीरो, थ्री का टू के साथ सिक्स। इस तरफ थ्री का अंदर मल्टीप्लाई कर दो, three multiply three nine, three multiply five, three multiply four, three multiply six. उसके बाद देखिए इनको ऐड कर देते हैं तो यहाँ पे आपका फर्स्ट एलिमेंट, इसका फर्स्ट एलिमेंट, इसका सेकंड और इसका सेकंड। ये देखिए माइनस का है तो माइनस के चिन्ह के साथ ही लेना है। Two y plus zero, two y, two t plus six, two t plus six is equals to nine. आयु की समानता से आपका क्या होगा, टू एक्स प्लस थ्री बराबर A one one is equals to B one one. Okay, या ऐसे समझ लो इसका फर्स्ट रो का फर्स्ट, इसका फर्स्ट रो का फर्स्ट। यहाँ टू जेड माइनस थ्री बराबर टू वाई बराबर टू टी प्लस सिक्स बराबर। करते क्या है दोस्तों, इसको है जो इस तरफ ट्रांसफ़र करते हैं तो टू एक्स बराबर नाइन माइनस थ्री, यानी टू एक्स बराबर आपका आ गया सिक्स, तो एक्स बराबर कितना आ गया six by two is equals to three. Okay, ठीक इसी प्रकार से देखिए हम इसको इस तरफ ट्रांसफ़र करेंगे तो इसका चिन्ह बदल जाएगा, माइनस का है प्लस का हो जाएगा, पंद्रह प्लस तीन कितना आपका अट्ठारह, ये दो इसके गुणा में है तो इसके भाग में आ जाएगा, तो कितना आ गया जेड का वैल्यू नाइन। यहाँ देखो ये इसके मल्टीप्लाई में है, इसको इस तरफ ट्रांसफ़र करेंगे तो इसके डिवाइड में आ जाएगा, कितना आ गया सिक्स। इसको इस तरफ ट्रांसफ़र करेंगे तो इसका चिन्ह बदल जाएगा, अट्ठारह माइनस सिक्स बराबर बारह, तो टी बराबर बारह बट्टे दो आपका कितना आ गया छः आ गया। ओके, तो x का वैल्यू आपके पास यहाँ पर कितना, तीन, y का वैल्यू सिक्स और z का वैल्यू नाइन, t का वैल्यू आपका सिक्स निकल कर आता है। ओके, तो इस प्रकार से आप देख पा रहे हैं कि हम आसानी से अपने वैल्यूज़ को कैलकुलेट कर पा रहे हैं अवयव की समानता से। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, आपका क्वेश्चन नंबर ग्यारह। ये तो दोस्तों चुटकियों में सोल्व होने वाला है। कैसे? यहाँ पे जानते हैं कि अवयव को किसी भी टर्म से मल्टीप्लाई करते हैं तो वो उसके प्रत्येक एलिमेंट के साथ मल्टीप्लाई होता है। एक्स का अंदर मल्टीप्लाई कर दो तो आपका टू एक्स, यहाँ पे थ्री एक्स और plus minus y y is equals to ten five. दोस्तों इनको ऐड करेंगे तो two x minus y three x plus y. Okay, minus क्यों आया? क्योंकि यहाँ पे आपका y माइनस का है। हम जानते हैं कि यहाँ पे प्लस का अंदर गुणा होगा तो प्लस गुणा माइनस आपका माइनस होता है, जबकि प्लस गुणा प्लस आपका प्लस होता है। इसीलिए यहाँ प्लस का है, यहाँ प्लस के साथ हुआ तो ये आपका प्लस का आया। ओके, अब क्या है देखिए, आयु की समानता से ए आई जे बराबर बी आई जे यदि आपका मैट्रिक्स ए बराबर मैट्रिक्स बी, तो यहाँ टू एक्स माइनस वाई बराबर टेन, इसको इक्वेशन वन दे दो, थ्री एक्स प्लस वाई बराबर फाइव, इसको इक्वेशन टू दे दो। इक्वेशन वन प्लस टू करने पर देखिए आपका two x plus three x five x minus y plus y एक दूसरे के साथ कट जाएगा, दस प्लस पाँच कितना आपका पंद्रह, तो यहाँ से x बराबर आपका पंद्रह बट्टे पाँच, ये मल्टीप्लाई में है तो इसके डिवाइड में आ जाएगा, कितना आ गया आपका? तीन वैल्यू आ गया x का। अब इक्वेशन फर्स्ट से x का वैल्यू पुट कर दो और y को इस तरफ ट्रांसफ़र, चलिए मैं वैल्यू पुट करके उसके बाद ट्रांसफ़र करता हूँ। Y को इस तरफ ट्रांसफ़र करेंगे तो ये पॉजिटिव, टेन को इस तरफ ट्रांसफ़र करेंगे नेगेटिव, तो टेन माइनस सॉरी ये प्लस का हो गया, ये माइनस का टेन और ये तो आपका प्लस का ही रहेगा। तो y बराबर कितना आ गया दोस्तों आपका माइनस का फोर, यानी यहाँ पर आपका x बराबर थ्री व y बराबर माइनस फोर वैल्यू निकल के आया है। यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन कुछ ऐसा ही है, इसमें आपको ये कंडीशन दे रखी है, यहाँ पे x y z w आपको वैल्यू फाइंड करना है, यानी आपके ग्यारह का जैसा ही है, बस यहाँ पे थोड़ा आपका कैलकुलेशन और बढ़ गया। करना क्या बिल्कुल सिंपल है, यहाँ पे इस थ्री का अंदर गुणा करो तो ये इसके प्रत्येक एलिमेंट के साथ गुणा होगा, three x three y three z three w. उसके बाद यहाँ पे ध्यान से देखो, इनको एज आप डायरेक्टली ऐड कर सकते हैं, तो इसका फर्स्ट एलिमेंट इसका फर्स्ट एलिमेंट तो x प्लस फोर, इसका सेकंड इसका सेकंड, तो x plus y plus six, इसका फर्स्ट इसका फर्स्ट, इसका फर्स्ट क्या है जेड प्लस डब्लू, इसका फर्स्ट क्या है माइनस वन, यहाँ आपका इसका सेकंड इसका second two W plus three आ जाता है। ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अब हम क्या लिखते हैं, ये सारा करने के बाद आव्यूह की समानता से, आव्यूह की समानता से आपके पास क्या मिलेगा, इसका फर्स्ट एलिमेंट इसका first element is equals to, तो three x is equals to x plus four, इसको इक्वेशन वन दे दो। यहाँ पे three y is equals to x plus y plus six, इसका सेकंड इस फर्स्ट रो का सेकंड। यहाँ पे देखिए इस x को इस तरफ ट्रांसफ़र करेंगे तो ये क्या हो जाएगा आपका माइनस का, तो आपका क्या आता है टू एक्स बराबर फोर, तो x बराबर four by two is equals to two. X का वैल्यू आ चुका है, इसको दे दो इक्वेशन नंबर दो, जो x का वैल्यू आया है इसको इक्वेशन नंबर दे दो तीन। उसके बाद देखो यहाँ पे थ्री जेड बराबर इसके होगा, थ्री डब्लू बराबर इसके होगा, इसको इक्वेशन फोर दे दो, इसको इक्वेशन फाइव दे दो। अब देखिए इक्वेशन टू से X बराबर टू पुट करें तो यहाँ पे y को इस तरफ भेज दें तो थ्री माइनस वाई, एक्स बराबर कितना पुट किया टू प्लस सिक्स, तो आपका टू वाई बराबर कितना आ गया एट, तो y बराबर कितना आ गया एट बाई टू यानी फोर। उसके बाद ध्यान से देखो यहाँ पे इस टू डब्लू को इस तरफ ट्रांसफ़र करें तो क्या आएगा आपका three W minus two W बराबर थ्री, यानी डब्लू बराबर आपका थ्री आंसर निकल के आता है। इस डब्लू बराबर थ्री को किस में पुट कर दें इक्वेशन चार में, तो यहाँ लिखेंगे इसमें इसी के साथ क्या करते हैं, जो आपका ये जेड है इसको इस तरफ ट्रांसफ़र कर देते हैं, तो थ्री जेड माइनस जेड, यहाँ डब्लू का वैल्यू पुट किया है कितना थ्री और ये माइनस वन है, तो कितना आ गया आपका टू जेड बराबर टू, यानी जेड बराबर टू बाई टू आपका वन आ गया। तो इस प्रकार से x की वैल्यू आपके पास कितनी निकल के आए दोस्तों टू, और y की वैल्यू फोर, w की वैल्यू थ्री, z की वैल्यू आपके पास वन निकल कर आई है। तो आपको यहाँ पे ध्यान क्या रखना है, पहले उस इक्वेशन पर सीधा अटैक करना है जहाँ से आपको डायरेक्ट वैल्यू मिल रही है। जैसे इस पे अटैक किया x का वैल्यू मिल गया, उसके बाद उसमें पुट कर दो जहाँ पे आपका दूसरा वेरिएबल पड़ा है यानी y पड़ा है। सेम टू सेम हमने यहाँ पर भी तरीका अपनाया कि w का वैल्यू आ गया, उसके बाद है जो उसको उस इक्वेशन में पुट कर दिया जिसमें आपका दूसरा वेरिएबल पड़ा है यानी z पड़ा है w के साथ जो रिलेशन उसमें। तो आप ये वैल्यू आ गई, मैं वैल्यू चेक करता हूँ। जी दोस्तों हमारी वैल्यू सही निकली, x बराबर टू, वाई बराबर फोर, डब्लू बराबर थ्री, जेड बराबर वन। अब अगले question की बात करते हैं, वो इतना ही आसान सा question है। देखिए यहाँ पे आपको जो थोड़ा सा अपना बेसिक नॉलेज काम में लेना पड़ेगा। जैसे मैं यहाँ पे लिखूँ कि आपका f function of x x square plus one है, तो यदि x बराबर y पुट कर दें तो ये क्या बन गया, f फंक्शन ऑफ y बन गया, क्या y स्क्वायर प्लस वन। तो यहाँ पे आपको दोस्तों क्या दे रखा है, f फंक्शन ऑफ x दे रखा है और आपको यहाँ पे प्रूव करना है f function of x f function of y is equal to f function of x plus y. तो यहाँ पे देखिए ये तो अभी हमारे पास पड़ा नहीं है, ठीक है, और यदि पड़ा है तो फिर यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं दोस्तों, x प्लस वाई पुट करके रखेंगे तो यहाँ एक्स की जगह एक्स प्लस वाई आ जाएगा, एक्स की जगह एक्स प्लस वाई आ जाएगा, तो यह कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। तो हम उस पक्ष को लेकर शुरुआत करते हैं जिससे कि हमारा कैलकुलेशन करना आसान हो, यानी इस यहाँ से शुरुआत करते हैं। देखिए F F function of x direct दे रखा है, एक्स बराबर वाई से आपके पास क्या आ जाएगा, एफ फंक्शन ऑफ वाई, जहाँ जहाँ आपको एक्स दिखाई दे रहा है वहाँ वहाँ वाई पुट कर दो, minus sine y zero, sine y, cos y zero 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 one. ठीक है, अब हम क्या करते हैं, f function of x f function of y को यहाँ पे मल्टीप्लाई करते हैं। तो इसका देखिए लेफ्ट हैंड साइड से, ये आपका राइट हैंड साइड है, ये लेफ्ट हैंड साइड है, तो लेफ्ट हैंड साइड लेने पर बराबर f function of x f function of y multiply में एफ फंक्शन ऑफ एक्स की वैल्यू रखो, cos x minus sine y zero, sine x cos x zero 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 one, इसका मल्टीप्लाई हो रहा है। देखिए इसके साथ आपका cos y minus sine y zero zero one zero zero sine y और आपका कोस वाई। ठीक है, ये मैंने F function of y put कर दिया, f function of x put कर दिया। तो देखिए यहाँ पे अधिकतर बच्चों को रटने की प्रॉब्लम आती है कि इसको रटते हैं, रटना नहीं है। X बराबर y रखने से आपका ये आ जाता है, फिर तो क्या करना, मल्टीप्लाई करना, ये तो आपके पास अपने आप निकल के आएगा। जैसा मैंने अभी आपको बताया कि फंक्शन किस प्रकार से काम करता है, एफ फंक्शन ऑफ एक्स बराबर एक्स स्क्वायर लेके एक्स स्क्वायर प्लस वन लेके मैंने बताया, उस तरीके से इसको जो समझने का कोशिश कीजिए। अब देखिए मैट्रिक्स का मल्टीप्लाई तो करना आप जानते हैं, क्या होगा, इसका मल्टीप्लाई इसके साथ, फिर इसके साथ और फिर इसके साथ। इससे तो आपकी क्या आएगी फर्स्ट रो, उसके बाद सेकंड रो से आपकी आएगी सेकंड रो, थर्ड रो से आपकी आएगी थर्ड रो। तो यहाँ पे कोस एक्स गुना कोस वाई, ऐसे इसको समझ सकते हैं, फर्स्ट फर्स्ट, बीच का बीच का, लास्ट का लास्ट का, ओके। माइनस साइन वाई गुना, यहाँ पे मैंने देखिए वाई लिख दिया है, सॉरी एक्स है, माइनस साइन एक्स गुना साइन वाई, तो माइनस आ, और ज़ीरो का ज़ीरो के साथ गुणा कोई मतलब नहीं है। यहाँ पे देखो आपका minus cos x sine y, ठीक है, फर्स्ट फर्स्ट बीच का बीच का माइनस साइन एक्स और कोस वाई, लास्ट का लास्ट का zero multiply with zero zero. बात करते हैं दोस्तों अपने इसकी, इसका जीरो के साथ मल्टीप्लाई जीरो, इसका जीरो के साथ मल्टीप्लाई आपका जीरो, जीरो का वन के साथ मल्टीप्लाई आपका जीरो आ गया। ओके, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए यहाँ पे सेम टू सेम करते हैं तो साइन एक्स गुणा कोस वाई, कोस एक्स गुणा साइन वाई, यहाँ देखो आपका minus sine x minus sine x और आपका plus sorry minus sine x और यहाँ पे एक मिनट दोबारा रिमेंबर करने दो मुझे, सेकंड कॉलम सेकंड रो यानी यहाँ पोजीशन आएगा, इसका फर्स्ट इसका फर्स्ट, ये तरीका सही ऐसे समझो, plus cos x cos y, यहाँ पर इसका लास्ट इसका लास्ट आपका ज़ीरो। अब देखिए बस एक काम बचा चुटकी का, इसका मल्टीप्लाई जीरो के साथ जीरो के साथ और जीरो, यहाँ पे जीरो जीरो जीरो, ठीक है, यहाँ आएगा ओके, और वन गुणा वन वन, इतना काम हो गया। उसके बाद दोस्तों हम जानते हैं फॉर्मूले अपने, कोस एक्स प्लस वाई का फॉर्मूला क्या होता है दोस्तों, cos x cos y minus sine x sine y. Sine x plus y का फॉर्मूला होता है sine x cos y plus cos x sine y. तो यहाँ पे देखो आपका क्या बन रहा है, ये कोस एक्स प्लस वाई का फॉर्मूला, माइनस साइन बाहर लेंगे यहाँ तो ये क्या बन रहा है आपका साइन एक्स प्लस वाई का फॉर्मूला, लेकिन ध्यान क्या रखना है, यहाँ माइनस साइन बाहर लेना है। ओके, यहाँ माइनस है यहाँ माइनस है तो माइनस साइन बाहर लेते हैं। ओके, जब दोनों टर्म माइनस के हो तो माइनस बाहर ले लेते हैं, उसके बाद है जो फॉर्मूला अप्लाई करते हैं। यहाँ देखिए आपका साइन एक्स प्लस वाई ये आपका ज़ीरो है, यहाँ आपका ज़ीरो है और ये आपका ज़ीरो है। अगेन एक मिनट, हाँ ये आपका ज़ीरो, यहाँ पे फॉर्मूला काम में लेते हैं। तो ये क्या है आपका cos x cos y minus sine x sine y, यानी कोस एक्स प्लस वाई है, और ये आपका ज़ीरो और ये वन। अब देखो इसके साथ तुलना करो, x की जगह यहाँ पे x प्लस वाई आ रहा है, x की जगह यहाँ x प्लस वाई आ रहा है, ज़ीरो की जगह ज़ीरो, यहाँ x की जगह x प्लस वाई, यहाँ x की जगह x प्लस वाई, ज़ीरो की जगह ज़ीरो, ज़ीरो की जगह ज़ीरो, वन की जगह वन, यानी ये आपका क्या आ गया, function of x plus y. Okay, समझ आ गया कैसे, जहाँ जहाँ x है उसकी जगह यहाँ सब जगह क्या आ रहा है आपका x plus y, x plus y, x plus y. इसका अर्थ क्या है, ये function of x plus y है। ये आपका क्या है, राइट हैंड साइड। तो ये हो गया आपका इति सिद्धम। बात करते हैं दोस्तों अगले question की। हालांकि ये थोड़ा अच्छा question है, देखिए यहाँ पे थोड़ा बहुत मिस्टेक हो जाता है, मिस्टेक होने की इसमें संभावना ज़्यादा रहती है, तो इसको मल्टीप्लाई ध्यान से करना चाहिए। देखिए यहाँ पे ये बहुत फर्जी question है क्योंकि इसमें आपको केवल मैट्रिक्स का मल्टीप्लाई करना है, तो ये आपको आपसे आ, जानना चाह रहा है कि आपको मैट्रिक्स का मल्टीप्लाई करना आता है या नहीं आता है। तो इसमें देखिए ये तो आपका कौन सा साइड है, लेफ्ट हैंड साइड, ये आपका राइट हैंड साइड है। तो लेफ्ट हैंड साइड से five minus one six seven two one three four करते क्या है, इसका तो कॉलम लेते हैं, इसका आपका रो लेते हैं। मल्टीप्लाई कैसे होता है, इसका फर्स्ट इसका फर्स्ट, तो टू गुणा फाइव टेन, बीच में प्लस का चिन्ह, माइनस वन गुणा इसका सेकंड इसका सेकंड, माइनस वन गुणा थ्री आपका माइनस थ्री, तो यहाँ पर माइनस थ्री। अब देखिए आप सेकंड रो की बात करेंगे तो इसका फर्स्ट यहाँ पे फर्स्ट, यदि फर्स्ट कॉलम में लिखना है तो इस, इसका फर्स्ट कॉलम के साथ गुणा होगा, तो सिक्स गुणा टू आपका बारह, सेवन गुणा थ्री आपका ट्वेंटी वन। अब यहाँ पे एक महत्वपूर्ण बात की आपने जो यहाँ मल्टीप्लाई किया है उसको कहाँ लिखना है, तो उसके लिए ऐसे समझिए, हमने सेकंड रो ली, इसका अर्थ क्या हुआ कि जो मल्टीप्लाई लिखना है इसका जिस भी कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करेंगे वो किस में आएगा, सेकंड रो में ही लिखना है। अब कौन से कॉलम के साथ, फर्स्ट कॉलम के साथ, तो इसको किस में लिखना है, फर्स्ट कॉलम में, जैसे हमने यहाँ लिखा है। अब देखिए इसका सेकंड कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो सिक्स गुणा वन सिक्स, सेवन गुणा फोर आपका ट्वेंटी एट। यहाँ ध्यान से देखो ये किस में लिखा हमने, सेकंड रो में, क्योंकि सेकंड रो का मल्टीप्लाई कहाँ लिखा है, सेकंड कॉलम में, क्योंकि ये सेकंड कॉलम के साथ मल्टीप्लाई हुआ।
अब यहाँ देखो बच्चों, ये फर्स्ट रो है, सेकंड कॉलम है, तो फर्स्ट रो सेकंड कॉलम यहाँ लिखा जाएगा। तो फाइव गुणा वन फाइव माइनस वन गुणा फोर माइनस फोर, यानी आपका आ गया ये सेवन वन। इसको ऐड कैसे करते हैं, इसमें दस ऐड करेंगे थर्टी वन, थर्टी वन में टू ऐड करेंगे तो आपका थर्टी थ्री। यहाँ से टू लेके इसके साथ ऐड करेंगे थर्टी, उसके बाद फोर तो आपका थर्टी फोर। ओके, इसको इक्वेशन है जो वन दे दो। अब हम लेते हैं इसका right hand side. Right hand side क्या है, two one three four five minus one six seven. Two multiply with five ten, two multiply with six six, three multiply with five, four multiply with six, two multiply with minus one, two multiply with seven, three multiply with minus one, four multiply with seven. यहाँ पे सोलह और आपका फाइव। इसको कैसे ऐड करेंगे, इसमें टेन ऐड करेंगे कितना हो गया दोस्तों आपका थर्टी फोर, थर्टी फोर में फाइव ऐड करेंगे तो कितना हो गया थर्टी नाइन। यहाँ पे आपका कितना आ जाता है ये ट्वेंटी फाइव, इसको दे दो वन। तो यहाँ पे ध्यान से देखो one not is equal to two, ये आपका हो जाता है इति सिद्धम। बस ये तो चेक करना था, ये तो प्रूव करना था। अब है जो आप इसको यहाँ पे रिपीट करके भी लिख सकते हैं कि ये not is equal to this. दोस्तों जो चौदह का पार्ट टू है वो आप खुद करेंगे, मैं आपको बताता हूँ पंद्रह नंबर। पंद्रह नंबर में आपको ए दे रखा है two zero one two one three one minus one zero. आपसे पूछा गया है A square minus five A plus six I का वैल्यू क्या होगा। ठीक है, आसान है। तो पहला स्टेप तो क्या करो, ए स्क्वायर निकाल लो। तो ए स्क्वायर बराबर A multiply with A, A यहाँ पे क्या है आपका two zero one two one three one minus one zero, two zero one two one three one minus one zero. Multiply कैसे करते हैं, ऐसे ही तो करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो टू का मल्टीप्लाई टू के साथ, यानी इसका फर्स्ट इसका फर्स्ट कितना फोर, इसका बीच का इसका बीच का, इसका लास्ट इसका लास्ट। अब देखो सेकंड रो में आ जाते हैं तो ये सेकंड रो में लिखा जाएगा, लेकिन फर्स्ट कॉलम के साथ मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो फर्स्ट कॉलम आएगा। Okay, two multiply with two four, one multiply with two, three multiply with यहाँ से टू माइनस टू और ये आपका ज़ीरो। यहाँ देखो ज़ीरो के साथ ज़ीरो, ज़ीरो का साथ ज़ीरो, वन के साथ माइनस वन। यहाँ देखो सेकंड रो में आ जाते हैं ज़ीरो वन और माइनस थ्री। यहाँ देखो थर्ड रो में आ जाते हैं ज़ीरो माइनस वन और आपका ज़ीरो। अब थर्ड कॉलम में आ जाते हैं first row two zero zero two three और आपका ज़ीरो। थर्ड रो में आ जाते हैं वन माइनस थ्री और आपका ज़ीरो। यानी आपके पास ये मिल गया four plus one five minus one और two. Four plus two plus three कितना आपका नाइन, माइनस का टू प्लस का टू कितना zero, one minus three minus two minus one five minus two. ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। तो ये आगे आपका है यहाँ पर ए स्क्वायर। ठीक है, ए स्क्वायर मैं चेक करता हूँ, बिल्कुल सही निकला है। अब क्या करना है, यहाँ पे इसको लो, वैल्यू वैल्यू पुट कर दो, A square minus five A plus six A बराबर ए स्क्वायर का वैल्यू पुट करो five nine zero minus one minus two minus one two five minus two minus five multiply A. तो यहाँ पे इसके प्रत्येक एलिमेंट के साथ डायरेक्ट है जो फाइव का मल्टीप्लाई करके लिख दो, या आप फाइव लिख के ए लिखो उसके बाद कर दो, आपकी मर्जी। तो मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ, फाइव का टू के साथ टेन, फाइव का जीरो के साथ जीरो, फाइव का वन के साथ फाइव, फाइव का टू के साथ टेन, फाइव का वन के साथ फाइव, फाइव का थ्री के साथ फाइव का वन के साथ फाइव का माइनस वन के साथ फाइव का ज़ीरो के साथ। उसके बाद आपका क्या आ रहा है दोस्तों, सिक्स आई। तो आई क्या होता है दोस्तों आपका तत्समक मैट्रिक्स होता है, जिसमें यहाँ वन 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 बाकी सारे एलिमेंट आपके क्या होंगे, इसमें ज़ीरो होंगे। यानी आपका केवल डायगोनल एलिमेंट वन वन होंगे, बाकी सब ज़ीरो होगा। तो इसका किसके इसका किसके साथ गुणा हो रहा है, सिक्स के साथ। तो यहाँ सिक्स आ जाएगा, यहाँ सिक्स, यहाँ सिक्स, बाकी जीरो के साथ गुणा करने पर जीरो जीरो आएगा। तो six zero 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 six zero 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 six.
अब देखिए दोस्तों हम करते हैं ऐड, इसका फर्स्ट, इसका फर्स्ट, इसका फर्स्ट, तो five minus ten plus six, इसका बीच का, इसका बीच का, इसका बीच का, तो यहाँ ज़ीरो ज़ीरो है तो आपका डायरेक्ट माइनस वन। यहाँ इसका सेकंड, सॉरी इसका लास्ट, इसका लास्ट, इसका लास्ट ज़ीरो है तो लिखने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ देखो इसका फर्स्ट और इसका फर्स्ट, तो ये नाइन, यहाँ पे ये माइनस का है, ठीक है, और ये ज़ीरो तो लिखने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद इसका बीच का, इसका बीच का, इसका बीच का, तो कितना है टू, ये कितना है माइनस फाइव, ये कितना है प्लस सिक्स। उसके बाद इसका लास्ट, इसका लास्ट और इसका लास्ट, तो ये फाइव है, ये कितना आपका माइनस पंद्रह है, और ये ज़ीरो लिखने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ आ जाते हैं, इसका फर्स्ट, इसका फर्स्ट, इसका फर्स्ट, ये एक ही है तो ये माइनस फाइव, इसका बीच का, इसका बीच का, इसका बीच का ज़ीरो है, तो माइनस वन, माइनस गुणा माइनस आपका प्लस होता है तो ये प्लस फाइव, ठीक है, यहाँ तक काम हो गया। अब बात करते हैं इसकी, तो टू ये ज़ीरो है, लिखने की ज़रूरत नहीं, प्लस आपका सिक्स, यहाँ से आपके पास ये कितना निकल के आता है, देखिए दोस्तों, आ, ये कितना हो जाता है दोस्तों, five plus six eleven minus ten one minus one minus three minus one minus five. यहाँ पे ध्यान से देखो कितना आएगा, one plus two three four, यहाँ पे आ, है जो क्या है, ये आपका टू है, तो टू प्लस सिक्स कितना आपका एट, माइनस पंद्रह प्लस पाँच तो माइनस दस, ये आ जाता है इसका वैल्यू। मैं वैल्यू चेक कर लेता हूँ कि वैल्यू अपना सही आया या नहीं आया है। One minus one minus three one minus ten minus five four, और यहाँ पे फोर आ रहा ही नहीं, हमने कहीं गलती की, गलती कहाँ की अभी पकड़ लेते हैं, एक मिनट। हाँ दोस्तों गलती यहाँ हुई, देखो ये माइनस का है, ये माइनस का है, ये माइनस का टू आएगा, ये माइनस का टू आएगा, तो यहाँ पे आपका कितना आ जाएगा माइनस का वन, यहाँ पे एट की जगह कितना आ जाएगा फोर आ जाएगा। अब सही है, one minus one minus three minus one minus one minus ten minus five four four. तो यहाँ पे देखिए ये चिन्ह की गलती हो गई, ठीक है।
आ, बस इतना मिस्टेक हुआ, बाकी चिन्ह यदि लिखा हुआ भी था तो मैंने ये पहले लाइन खींची तो उसमें अदृश्य होने से गलती होगी, बाकी हमारा कैलकुलेशन सही है, तरीका हमारा सही है। अगले question की बात करते हैं। यहाँ पे अगले में देखिए आपको सोलह नंबर question में ए दे रखा है और यहाँ पे a cube minus six a square plus seven a plus two i equals to zero आपको प्रूव करना है। तो इसको प्रूव कैसे करेंगे, बहुत आसान तरीका है। यहाँ पे इसका ये आपका क्या है, लेफ्ट हैंड साइड, ये राइट हैंड साइड है। तो यहाँ पे हम पहले तो ए क्यूब निकाल लेते हैं, ए स्क्वायर निकाल लेते हैं, उसके बाद हम अपने लेफ्ट हैंड साइड में वैल्यू पुट करेंगे। तो देखिए ए स्क्वायर बराबर ए मल्टीप्लाई विथ ए, यहाँ पे ए आपका क्या है, one zero two zero two one two zero three multiply with a one zero two zero two one two zero three. करते क्या है, ये लाइन खींचते हैं, ओके। इसका फर्स्ट, इसका फर्स्ट, इसका बीच का, इसका बीच का, इसका लास्ट का, एक मिनट, इसका फर्स्ट, इसका फर्स्ट, बीच का, बीच का, लास्ट का, लास्ट का। तो बीच का देखिए जीरो इंटू जीरो हो गया, लास्ट का टू इंटू टू आपका फोर हो गया। अब देखिए सेकंड रो की बात कर लेते हैं, जीरो इंटू वन आपका ज़ीरो, टू इंटू ज़ीरो आपका ज़ीरो, वन इंटू टू आपका टू। थर्ड रो की बात कर लेते, two into one two, zero into zero zero, three into two six. देखिए सेकंड कॉलम की बात कर लेते हैं, यानी ये फर्स्ट कॉलम का काम हो गया, इसके अब इसको लेते हैं वन गुणा ज़ीरो ज़ीरो, ज़ीरो गुणा टू ज़ीरो, टू गुणा ज़ीरो आपका ज़ीरो। सेकंड रो की बात करते हैं, ज़ीरो गुणा ज़ीरो ज़ीरो, टू गुणा टू फोर, टू गुणा सॉरी वन गुणा ज़ीरो ज़ीरो, टू गुणा टू ज़ीरो, एक मिनट, टू गुणा ज़ीरो ज़ीरो, ज़ीरो गुणा टू ज़ीरो, थ्री गुणा ज़ीरो ज़ीरो, ये फाइनल क्या आ गया आपका ज़ीरो। देखिए सेकंड कॉलम का काम हो गया, अब थर्ड कॉलम को लेते हैं, वन गुणा टू टू, ज़ीरो गुणा वन ज़ीरो, टू गुणा सिक्स, टू गुणा थ्री सिक्स, ज़ीरो गुणा टू ज़ीरो, टू गुणा वन टू, थ्री गुणा वन थ्री।
अब बात करते हैं देखिए अपनी थर्ड रो की टू गुणा टू फोर, ज़ीरो गुणा वन ज़ीरो, थ्री गुणा थ्री आपका नाइन। तो यहाँ पे one plus four five, zero plus zero zero, two plus six eight, two plus seven two plus five seven, four plus four आपका eight, zero plus four four zero, zero plus two two, zero plus six plus two आपका एट। चेक कर लेता हूँ कि सही आया या नहीं आया। ओके, तो देखिए स्क्वायर निकालने में थोड़ा मेहनत लगता है। Five zero eight two four, यहाँ पे हमने गलती की है और यहाँ पे गलती की है, इसमें बहुत सारी गलतियाँ हो गई है। एक मिनट दोबारा देखता हूँ मैं। हाँ दोस्तों, यहाँ पे मैंने क्या किया कि ये पहले ऐड करके लिख दिया, तो यहाँ क्या आएगा आपका फाइव आएगा, ठीक है, टू फोर फाइव अब सही है। अब ये सही है, यहाँ पे अगेन गलती है, तो इसको चेक करते हैं। टू गुणा टू आपका फोर, और यहाँ पे थ्री गुणा थ्री दोस्तों आपका क्या होगा, नाइन होगा, तो ये आपका तेरह। ओके, तो दोस्तों कोई गलती हो जाती है तो हम उसको देख लेते हैं वापस। ओके, अब अब ठीक करते हैं। ओके, क्योंकि दोस्तों video चालीस मिनट से ज़्यादा का हो चुका है तो थोड़ी बहुत गलती हो जाती है। और उसके बाद दोस्तों हम याद करते हैं ए स्क्वायर मल्टीप्लाई ए, तो ए स्क्वायर आपके पास ये आ गया है five zero eight two four five eight zero. इसका किसके साथ मल्टीप्लाई करना है, ए के साथ one zero two zero two one two zero three. अब देखिए आपसे यदि गलती ना हो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, क्योंकि एग्जाम में आपके पास सॉल्यूशन तो होगा नहीं, दोबारा चेक कर लेना है प्रत्येक को, ऐसे पेन रख रख के, ऐसे रख रख के, ऐसे रख रख के, यहाँ पे रख रख के करेंगे। ओके, इसका इसके साथ फाइव गुणा वन फाइव, ज़ीरो गुणा ज़ीरो ज़ीरो, एट गुणा टू फाइव गुणा ज़ीरो ज़ीरो, ज़ीरो गुणा टू ज़ीरो, एट गुणा ज़ीरो ज़ीरो, फाइव गुणा टू टेन, ज़ीरो गुणा वन ज़ीरो, एट गुणा थ्री का ट्वेंटी फोर। देखिए यहाँ पे जो अपना अभी जो तरीका अपना रहे हैं इसमें गलती होने की संभावना कम। अभी जो हमने उल्टा टेढ़ा तरीका किया था उसमें गलती होने की संभावना है, क्योंकि वहाँ पे कब कता ऐसे हो जाए, यहाँ फिक्स है, इसको फिक्स कर दो, उसके बाद है इसके साथ, इसके साथ, इसके साथ, उसके बाद इसको फिक्स करके है जो करो तो आपका है जो गलती होने की संभावना आ, बिल्कुल बिल्कुल कम हो जाती है। तो two multiply with one two, four multiply zero, five multiply two ten, two multiply zero, four multiply two eight, five multiply यहाँ पे आपका zero. Two multiply with two, four multiply with one, five multiply with three, eight multiply with one, zero multiply zero, thirteen multiply two, eight multiply with zero, zero multiply with two और zero, eight multiply with two, zero multiply with zero और ये आपका, तो यहाँ पर आपका क्या मिल रहा है देखो, कितना ट्वेंटी वन, कितना ज़ीरो, कितना थर्टी फोर, कितना ट्वेल्व, कितना एट, कितना ये आपका आ जाता है ट्वेंटी थ्री, कितना थर्टी फोर, कितना ज़ीरो। यहाँ पे एक इसको देंगे तो ये होगा फोर्टी, उसके बाद यानी फिफ्टी फाइव। ओके, देखता हूँ कि ये अपना सही आया या नहीं आया। Twenty one zero thirty four twelve eight twenty three thirty four zero, बिल्कुल एकदम करेक्ट आया, यानी इस तरीके से गलती नहीं होती। ओके, फर्स्ट रो को लेके तीनों कॉलम के साथ, सेकंड को तीनों कॉलम के साथ, उसके बाद इस तरह से गलती नहीं होती। अब देखिए यहाँ पे क्या करना, अपना इसको फॉलो करना है। यहाँ लिखते हैं आप a cube minus six a square seven a बराबर टू आई, इसका लेफ्ट हैंड साइड लेने पर देखिए ए क्यूब आपके पास कितना आया है यहाँ पे twenty one zero thirty four twelve eight twenty three thirty four zero fifty five. Six multiply with a square minus करना है, तो ए स्क्वायर यहाँ पे पड़ा, सिक्स का मल्टीप्लाई करके करना है, तो मैं मल्टीप्लाई करके लिखता हूँ। सिक्स गुणा फाइव, सिक्स गुणा जीरो, सिक्स गुणा एट, सिक्स गुणा टू, सिक्स गुणा फोर, सिक्स गुणा फाइव, सिक्स गुणा एट, सिक्स गुणा जीरो, सिक्स गुणा तेरह, अट्ठारह एक और आपका सेवेंटी एट। यहाँ तक ठीक है। अब देखो सात मल्टीप्लाई विथ ए प्लस का है, तो सेवन ज़ीरो चौदह ज़ीरो चौदह सेवन चौदह ज़ीरो ट्वेंटी वन। उसके बाद माइनस टू आई यानी two zero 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 two zero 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 two.
अब देखो जो प्लस का है उनको ऐड करो, कितना होता है दोस्तों ये आपका ट्वेंटी एट प्लस आपका टू कितना थर्टी, उसके बाद माइनस का zero zero zero, thirty four plus का है, उसके बाद ये आपका प्लस का है, तो यहाँ पे इनको ऐड करते हैं तो आपका कितना आता है दोस्तों, देखिए फोर्टी एट आ रहा है, ये माइनस का फोर्टी एट, उसके बाद प्लस का बारह, यहाँ ज़ीरो यहाँ ज़ीरो, ये देखो माइनस का बारह, एट प्लस आपका ये आ जाता है आपका ट्वेंटी फोर प्लस का, और ये माइनस का ट्वेंटी फोर। यहाँ देखो twenty three plus seven thirty, और ये माइनस का आपका थर्टी, यहाँ थर्टी फोर और प्लस आपका चौदह तो कितना आ गया फोर्टी एट, और ये माइनस का forty eight, zero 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 तो zero, fifty five plus twenty one plus two कितना आपका सेवेंटी एट। ओके, ऐड करके दिखा देता हूँ, और ये आपका माइनस का सेवेंटी एट, यहाँ ज़ीरो यहाँ ज़ीरो यहाँ ज़ीरो यहाँ ज़ीरो यहाँ ज़ीरो यहाँ ज़ीरो यहाँ ज़ीरो, प्लस का माइनस का कट गया, तो ये फाइनल क्या आता है आपका ज़ीरो मैट्रिक्स आता है। ओके, ज़ीरो मैट्रिक्स को किससे लिखते हैं, यहाँ पे ऐसे लिखते हैं। तो ये हो गया आपका हैंस प्रूव्ड। ओके, तो ये मेरे ख्याल से आपको आसान लगा है। बात करते हैं अब दोस्तों अपने अगले question की। अब सोलह हो गया, सत्रह नंबर question भी इतना ही आसान है। इसमें आपको सत्रह नंबर question में के का मान ज्ञात करना है। आपके पास कंडीशन क्या दे रखी है वो कंडीशन ध्यान से देखो। इसमें दोस्तों ए बराबर दे रखा आपको three minus two four minus two, I बराबर वन ज़ीरो ज़ीरो वन और ए स्क्वायर बराबर के ए माइनस टू आई दे रखा है और के का वैल्यू ज्ञात करना है। तो करो क्या, ए स्क्वायर ज्ञात कर लो। तो ए स्क्वायर बराबर ए मल्टीप्लाई विथ ए यानी three minus two four minus two multiply three minus two four minus two, three multiply with three nine, three minus two multiply with four तो minus eight, three multiply with two वो भी क्या है माइनस का टू।
तो माइनस का six, two multiply with minus two multiply minus two, तो आपका माइनस मल्टीप्लाई विथ माइनस क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है। यहाँ पे ये गणित का नियम है, ओके। जब दो संख्या माइनस की हो मल्टीप्लाई हो रही तो आपके पास प्लस की संख्या मिलती है। Four multiply with three, minus two multiply with four, four multiply with minus two, minus two multiply with minus two. ये आ गया दोस्तों आपके पास यहाँ से एक, माइनस दो, चार और माइनस चार। चेक कर लेता हूँ कि सही है या नहीं है, ठीक है। One four minus two minus four बिल्कुल सही है। अब करना क्या है, इसमें पुट करना है, तो ए स्क्वायर बराबर K A minus two I, A square आपका one minus two four minus four, A का के के साथ गुणा हो रहा तो प्रत्येक टर्म के साथ के का गुणा करके लिख दो। यहाँ पे टू आई हो रहा है तो इस टू का यहाँ अंदर गुणा करके लिख दो, तो टू ज़ीरो ज़ीरो टू, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे एक स्टेप और आगे करना पड़ेगा, ये माइनस हो रहा है तो यहाँ three K minus two, two K four K minus two K minus two. आव्यूह की समानता से दोस्तों क्या होगा, ये इसके इक्वल टू होगा, ये इसके इक्वल टू होगा, ये इसके इक्वल टू होगा। तो माइनस टू के बराबर माइनस टू के, तो के बराबर आपका क्या आ गया वन, माइनस से माइनस कट गया, ये मल्टीप्लाई में है तो इसकी डिवाइड में आएगा टू बाई टू आपका क्या होता है दोस्तों, वन होता है। तो आप कहीं से भी यहाँ पे चेक करेंगे सब जगह तो आपको क्या मिलेगा, के का वैल्यू वन ही मिलेगा, ठीक है। ये आ गया के का वैल्यू। अगला जो है आपको बहुत ही अच्छा question दे रखा है, question नंबर अट्ठारह, उसको भी करते हैं। इसमें आपको दे रखा है, यहाँ पे देखिए आपको ए दे रखा है question नंबर अट्ठारह में और आपको ये प्रूव करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आई आपका इसने दे रखा है टू इंटू टू का आपका आइडेंटिटी मैट्रिक्स है, यानी इसका मतलब ये हुआ, ओके।
आई प्लस ए निकालते हैं कौन से साइड को, लेफ्ट हैंड साइड से, आई प्लस ए। तो आई आपका क्या है one zero zero one, A आपका है zero minus tan alpha by two, tan alpha by two zero. तो ये इज इक्वल टू आपके पास कितना आता है one minus tan alpha by two, tan alpha by two और वन। ये तो आपका आ गया कौन सा, ये साइड। अब दोस्तों ये वाला साइड निकालते हैं, इसको भी आ, थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं ताकि पता लगे, क्योंकि दोस्तों देखिए इसको अभी यदि हम कोशिश करें तो इस फॉर्म में नहीं कन्वर्ट कर सकते। तो इसका ऐसी कंडीशन में क्या करना पड़ता है, दोनों पक्षों को अलग अलग सोल्व करना पड़ता है, उसके बाद है जो आपको कंपेयर करना पड़ता है। इसको इक्वेशन वन दे दो। अब क्या लेते हैं अपना राइट हैंड साइड। देखिए दोस्तों right hand left hand side कैसे लिया जाता है, मैं अपना मुंह करूँ मेरी कॉपी की ओर, तो ये मेरा कौन सा है राइट हैंड, ठीक है। तो इस तरफ का जो पक्ष है वो राइट हैंड साइड, इस तरफ का जो पक्ष है वो आपका left hand side. I minus A निकालो तो क्या आएगा, डायरेक्ट निकालता हूँ मैं, one minus tan alpha by two, कुछ नहीं है, इसको ए को है जो माइनस के साथ गुणा कर दो तो ये माइनस हो जाएगा, माइनस गुणा माइनस ये आपका प्लस हो जाएगा, और बाकी यहाँ वन है तो ये वन आ जाएगा, यहाँ जीरो यहाँ जीरो है तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, बस ये है जो उसका अपने चेन के अनुसार आएगा। इसका मल्टीप्लाई किसके साथ हो रहा है दोस्तों आपका cos alpha minus sine alpha sine alpha cos alpha के साथ इसका मल्टीप्लाई हो रहा है। यहाँ पर आपको ध्यान से देखना पड़ेगा, जो आपका कोस अल्फा दे रखा है साइन अल्फा दे रखा, एक बार तो इसको है जो डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर दो, उसके बाद देखते हैं कि क्या करना है। इसका मल्टीप्लाई, इसका मल्टीप्लाई, इसका मल्टीप्लाई, तो यहाँ से आपके पास क्या आता है, वन का मल्टीप्लाई कोस के साथ तो कोस अल्फा, इसका मल्टीप्लाई तो sine alpha tan alpha by two. यहाँ देखो इसका मल्टीप्लाई कोस के साथ तो minus cos alpha tan alpha by two और आपका प्लस साइन अल्फा, ठीक है। अब क्या करते हैं, इसका इसके साथ मल्टीप्लाई करते हैं, वन का मल्टीप्लाई प्लस टेन का मल्टीप्लाई अब क्या करते हैं दोस्तों, यहाँ पे इसका इसके साथ मल्टीप्लाई, तो साइन माइनस गुना माइनस प्लस हो गया, alpha tan alpha by two plus आपका कोस अल्फा, ये आ जाता है। ओके, इसको क्या करना देखता हूँ मैं, यहाँ पे आपको थोड़ा लंबा प्रोसेस करना पड़ेगा दोस्तों। कोस अल्फा को देखिए, यहाँ एंगल क्या है अल्फा बाई टू, एंगल को आधा करना पड़ेगा। हम जानते हैं कि जब एंगल को आधा करना पड़ता है तो हम cos square alpha by two minus one, कहाँ से आता है ये formula, cos square alpha by two minus sine square alpha by two is equals to cos alpha से। और ठीक इसी प्रकार से साइन अल्फा को two sine alpha by two multiply with cos alpha by two कर सकते हैं। ये यहाँ पे करने से आपका कैलकुलेशन करेंगे तो आपके पास आ, है जो ये इस फॉर्म का आ जाएगा। तो मैं कैलकुलेशन कर देता हूँ। देखिए इसमें देखिए दोस्तों, हमें ध्यान क्या रखना है कि जो कोस अल्फा है उसको किस में कन्वर्ट करना, कोस की फॉर्म में कन्वर्ट करना। ऐसा क्यों? क्योंकि दोस्तों हम जानते हैं कि जो आपका टेन थीटा होता है वो होता है साइन थीटा गुणा कोस थीटा। तो बट्टे में क्या आ रहा है कोस थीटा, तो ये जब अंदर गुणा होगा तो जो कोस की टर्म है वो क्या होगी, इससे कोस थीटा से यानी कोस की टर्म से कटेगी, तो इस, इसीलिए तो यहाँ देखो इसको क्या लिख दिया मैंने, two cos square alpha minus one, sine को लिया क्या लिख दिया, two sine alpha by two cos alpha by two, tan alpha को sine alpha by two tan alpha by sorry cos alpha by two, कहाँ से, अपने इस फॉर्मूले से। तो देखिए कोस अल्फा बाई टू से आपका कोस अल्फा बाई टू कट गया, sine square alpha by two गुणा sine square alpha by two कितना हो जाता है, sine square alpha by two हो जाता है। ओके, और इस टू को हम है जो बाहर ले लेते हैं, ठीक है। तो ऐसा करके यहाँ पे एक सेटिंग बनेगा। उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं तो इसको लिख दो two sine alpha by two cos alpha by two, और साथ में टेन को लिख दो साइन अल्फ़ा बाई टू बटे कोस अल्फ़ा बाई टू, कोस को लिख दो आप two cos square alpha by two minus one.
ठीक है। सिमिलरली यहाँ पर सेम टू सेम करना है। कोस अल्फ़ा को लिख दो two cos square alpha by two minus one, tan को लिख दो साइन अल्फ़ा बाई टू बटे कोस अल्फ़ा बाई टू, और साइन अल्फ़ा को लिख दो two sine alpha by two cos alpha by two. यहाँ भी सेम टू सेम करना है। ओके, ये माइनस गुणा माइनस दोस्तों यहाँ पे आपका क्या हो रहा है, प्लस हो रहा है। ओके, इसका गुणा इसके साथ माइनस गुणा माइनस आपका प्लस हो जाता है, ये आपका प्लस में कोस अल्फा रहा। तो यहाँ साइन अल्फा को two sine alpha by two cos alpha by two और साथ में आपका टेन को sine alpha by two by cos alpha by two और इसको लिख दो two cos square alpha by two minus one. देखिए यहाँ पे काटना शुरू करते हैं हम, ये कट गया, साइन यहाँ है जो मैं ऊपर इसको मिटा देता हूँ, यहाँ आपका आता है देखिए दोस्तों टू बाहर लेंगे तो कोस स्क्वायर यहाँ सॉरी अल्फ़ा बाई टू है। ओके, यहाँ अल्फ़ा बाई टू है, alpha by two, alpha by two, ठीक है, ओके, सब जगह सही है, यहाँ मिस्टेक हुआ। तो अंदर में क्या बनेगा, cos square alpha by two plus sine square alpha by two जो क्या होता है वन, और ये आपका माइनस वन। ठीक है। सिमिलरली यहाँ पर जब इसको अंदर गुणा करेंगे तो आपका यह टर्म और यह टर्म कैंसिल हो जाएगा, केवल आपके पास क्या बचेगा, माइनस का साइन अल्फ़ा बाई टू बटे कोस अल्फ़ा बाई टू। तो यहाँ से क्या आता है दोस्तों आपके पास माइनस का टेन अल्फ़ा बाई टू, ये पर वन आ गया। ठीक है। सिमिलरली यहाँ जब ये इसका अंदर गुणा होगा, ठीक, एक मिनट, सही है, यहाँ पे माइनस का बचेगा, जब इसका अंदर गुणा होगा तो ये माइनस गुणा माइनस प्लस हो जाएगा, यहाँ बचेगा आपका प्लस का टेन अल्फ़ा बाई टू। ठीक है, इसको अंदर गुणा करेंगे तो ये कैंसिल होके यहाँ बनेगा आपका माइनस का two sine alpha by two cos alpha by two cancel हो जाएगा, और ये वापस से इसके साथ गुणा होगा माइनस, यानी ये बचेगा। ओके, तो ये वापस से sine alpha by two cos alpha by two tan alpha by two. Similarly यहाँ पे आपका क्या बनेगा, वन बनेगा। तो ये आपका इक्वेशन दो है, तो इक्वेशन वन बराबर इक्वेशन आपका दो आ रहा है। इक्वेशन वन क्या था, ये था, ठीक है। इक्वेशन वन में आपके पास यहाँ पे क्या था, वन, यहाँ minus tan alpha by two और ये, ओके। तो ध्यान से देखो, one minus tan alpha by two, tan alpha by two, one, इस प्रकार से आपका है जो इति सिद्धम हो जाता है। तो आसान है। तो इस प्रकार से यदि स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ते हैं तो हल कर सकते हैं। अब दोस्तों इसके जो आपके पीछे के दो question हैं वो बच गए हैं, उनको हम अगले video में देखेंगे, वो भी आपके कमेंट करने पर। यानी आपका उन्नीस, बीस और इक्कीस, बाईस। ओके, आपने इस video को देखा उसके लिए आपका तहे दिल से धन्यवाद, आभार।